सो हाय, कैसे हो सब? बढ़िया, ओके ठीक है। तो लास्ट क्लास में हमारा टॉपिक था इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग। ओके, तो रेगुलर इरेगुलर है कि नहीं, रेगुलर निकालता है, इरेगुलर निकालता है। अगर इरेगुलर निकालता है तो सिंपल मेथड और प्रोडक्ट मेथड, ठीक है जी, ये समझ में आ गया था। और रेगुलर निकालता है तो एवरेज पीरियड मेथड है ना, एवरेज पीरियड मेथड हमने आ, सीखा था कैसे होएगा। तो एवरेज पीरियड मेथड में आपको एवरेज पीरियड मतलब जो अमाउंट था वो कर लेना था, इनटू रेट अपॉन हंड्रेड लेना था, और इनटू एवरेज मंथ जो था या एवरेज पीरियड आपको लेना था, एवरेज मंथ या एवरेज पीरियड। तो आपका ऐसे रेगुलर की केस में आपका ऐसे जो है इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग कैलकुलेट हो जाता था। ओके, और इरेगुलर होता था तो वो तो हमने डिस्कस किया था डिटेल में, लास्ट वीडियो देख लें। हाँ, अब इसमें एक दो बातें आपको ध्यान रखनी है कि जो एवरेज मंथ है, एवरेज मंथ है, एवरेज पीरियड है, वो कैसा आएगा कि पहली ड्राइंग के बाद, फर्स्ट ड्राइंग के बाद टाइम कितना बचा है है ना, साल कंप्लीट होने में, और जो लास्ट ड्राइंग है, लास्ट जो ड्राइंग है हमारी, लास्ट ड्राइंग है, उसके बाद आ, साल कंप्लीट होने में कितना टाइम बचा है, मंथ कितने बचे हैं, और उसको जोड़ के आपसे आ, आधा कर देंगे तो ये हमारा आ जाएगा एवरेज मंथ। हो गया, तो ठीक है जी, हो गया लास्ट। अब आज का टॉपिक interest on capital है, interest on capital है। तो interest on capital का मतलब मैं बस आपको इतनी ही बात बोलूँगा कि interest on capital जितना पैसा जितना पैसा जितने टाइम के लिए आपका बिजनेस में है, जितने टाइम के लिए, जितना पैसा जितने टाइम के लिए आपका बिजनेस में इन्वेस्टेड है, इन्वेस्टेड है ना, इन्वेस्टेड है, तो उसी पे आपको interest on capital मिलेगा और बाकी किसी पैसे पे नहीं मिलेगा। जितना पैसा जितने टाइम तक आपका बिजनेस में इन्वेस्टेड है उसी पे interest on capital मिलेगा। ठीक है, अब समझ लेते हैं इसे कैसे। ओके ठीक है, तो मैं आपको समझाता हूँ कैसे मिलेगा। जैसे मान लो एक अप्रैल एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस है ना, एक अप्रैल दो हज़ार बीस कर लेते हैं। एक अप्रैल दो हज़ार बीस को आपने बिजनेस में लगाया एक लाख है ना, हंड्रेड के एक लाख लगाया, दस परसेंट जो है IOC था, इंटरेस्ट पर एनम के हिसाब से था, दस दस परसेंट पर एनम के हिसाब से। लेकिन आपने क्या किया, एक जुलाई एक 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 अप्रैल दो हज़ार बीस को आपने हंड्रेड के लगाया है ना, फिर एक जुलाई को एक जुलाई दो हज़ार बीस को वापस आपने हंड्रेड के फिर से लगा दिया, तो ये एडिशनल कैपिटल हो गई है कि नहीं। और फिर आपने क्या किया, एक जनवरी को एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस है ना, दो हज़ार इक्कीस को आपने फिफ्टी के निकाल लिया है ना, और साल ख़त्म होता है जी इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस को। साल कब ख़त्म होता है? इक्कीस इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस को। तो बताइए अब इंटरेस्ट ऑन जो ड्राइंग है आ, कैसे, सॉरी इंटरेस्ट ऑन जो कैपिटल है वो कैसे कैलकुलेट किया जाएगा। तो आप ये ध्यान देखना है, आप ये बात को समझना है कि एक अप्रैल दो हज़ार बीस से लेके एक जुलाई यानी इकतीस जून तक एक लाख पे ही लगेगा है ना, इसी पे लगेगा क्योंकि यही इन्वेस्टेड था बिजनेस के अंदर। लेकिन एक जुलाई से एक जनवरी या एक दिसंबर तक है ना, एक जुलाई से इकतीस दिसंबर तक, सॉरी एक जुलाई से इकतीस दिसंबर तक या एक जुलाई से एक जुलाई से एक जनवरी तक, यानी कि ठीक है, तो उस टाइम आपका हंड्रेड के तो लगा ही पड़ा था और ये हंड्रेड के हो गया, यानी दो लाख पे लगेगा, है कि नहीं। पेज चेंज कर लेते हैं, ओके आ, पेज सॉरी इसे मिटा देते हैं। तो मैं क्या आप समझा रहा हूँ, एक अप्रैल से लेकर एक अप्रैल से लेकर एक जुलाई तो हंड्रेड के पे इंटरेस्ट मिलेगा। फिर एक जुलाई से लेकर एक जनवरी, है ना, ये आपको मिलेगा टू हंड्रेड के पे। लेकिन उसके बाद आपने एक जनवरी से लेकर इकतीस मार्च तक जो आपका लगेगा, आपने पचास हज़ार निकाल लिया था तो आप मिलेगा वन फिफ्टी के पे, है ना। तो आपको इस तरीके से कैलकुलेट करना पड़ेगा, अलग अलग कैलकुलेट करना पड़ेगा, इसका दस परसेंट, इसका दस परसेंट और इसका दस परसेंट, और महीने का हिसाब तो लगाना ही लगाना है। एक अप्रैल से लेके एक जुलाई कितने महीने हो गए, अप्रैल मई जून, है ना, अप्रैल मई जून तीन महीने, तो इस पर तीन महीने का लगाना है। फिर जुलाई से लेके आपका जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर, चार दो छः, छः महीने इस पर लगेगा और तीन महीने इस पर लगेगा, तो छः तीन नौ और तीन बारह, तो यानी कि इस तरीके से एक लाख पे, तो मैं आपको कैलकुलेट करके दिखा देता हूँ। तो सॉरी ओके ओके ओके, है ना। तो क्या होगा कि एक लाख पे एक लाख पे एक लाख पे एक लाख पे, है ना, रेट कितना था दस बटे सौ और गुना तीन महीने का तो तीन बटे बारह, है ना, प्लस फिर आप करोगे एक दो लाख पे, है ना, क्योंकि अब दो लाख हो गया था पैसा, तो दो लाख पे इंटू दस बटे सौ और इंटू नौ बटे बारह, नौ महीने तक कितना पैसा लगा हुआ था, प्लस फिर आपका था डेढ़ लाख पे, है ना, तो डेढ़ लाख पे गुना दस बटे सौ और गुना तीन बटे बारह, ये जो भी आएगा आप इन तीनों को जोड़ लेंगे, वही आपका क्या होगा, interest on capital होएगा। I think आपको समझ में आ गया होगा। Thank you so much. Video ज़्यादा लंबा ना हो इसके लिए हम इतना ही रखते हैं इसे, हैं, ठीक है जी, thank you so much.